नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, आज मैं आप सभी लोग को एनसीईआरटी बुक क्लास इलेवेंथ भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास चैप्टर नौ पर्यावरण और धारणीय विकास पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, पर्यावरण से आप क्या समझते हैं? उत्तर, पर्यावरण को समस्त भूमंडलीय विरासत और संसाधनों की समग्रता के रूप में परिभाषित किया जाता है। इनमें वे सभी जैविक और अजैविक तत्व आते हैं जो एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। प्रश्न नंबर दो, जब संसाधन निस्सरण की दर उनके पुनर्जनन की दर से बढ़ जाती है तो क्या होता है? पर्यावरण अर्थव्यवस्था को संसाधन देता है, पर्यावरण का अपक्षय होता है, अर्थव्यवस्था का विकास अधारणीय हो जाता है। अर्थव्यवस्था इसे अति उपयोग और दुरुपयोग करती है, भविष्य के लिए संसाधन नहीं मिलते। प्रश्न नंबर तीन, निम्न को नवीनीकरणीय और गैर नवीनीकरणीय संसाधनों में वर्गीकृत करें। क वृक्ष, ख मछली, ग पेट्रोलियम, घ कोयला, अंग लौह अयस्क, च जल। उत्तर, नवीनीकरणीय संसाधन वृक्ष, मछली, गैर नवीनीकरणीय संसाधन पेट्रोलियम, कोयला, लौह अयस्क, जल। प्रश्न नंबर चार, आजकल विश्व के सामने डैश और डैश की दो मुख्य पर्यावरणीय समस्याएं हैं। उत्तर, वैश्विक उष्णता और ओजोन अपक्षय। प्रश्न नंबर पाँच, निम्न कारक भारत में कैसा पर्यावरण संकट में योगदान करते हैं? सरकार के समक्ष वे कौन सी समस्याएं पैदा करते हैं? बढ़ती जनसंख्या। नंबर एक, वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण, संपन्न उपभोग ना मानक, निरक्षरता, औद्योगिकीकरण, शहरीकरण, वन क्षेत्र में कमी, अवैध वन कटाई, वैश्विक उष्णता। उत्तर क बढ़ती जनसंख्या। बढ़ती जनसंख्या से प्राकृतिक संसाधनों की मांग बढ़ जाती है, जबकि प्राकृतिक संसाधनों की पूर्ति स्थिर है। इससे अतिरिक्त मांग उत्पन्न होता होती है जो प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव डालती है। इन संसाधनों का अत्यधिक उपभोग किया जाता है और उपभोग धारण क्षमता की सीमा से बाहर चला जाता है, जिससे पर्यावरणीय हानि होती है। इससे सरकार के समक्ष सर्व की आवश्यकताएं पूरी करने में असमानता की समस्या आती है। ख वायु प्रदूषण, इससे कई प्रकार की बीमारियां जैसे दमा, फेफड़ों का कैंसर, क्षय रोग होती है। इससे सरकार के लिए स्वास्थ्य सेवाओं पर अधिक व्यय की समस्या उत्पन्न होती है। ग जल प्रदूषण, इससे हैजा, मलेरिया, अतिसार, दस्त जैसी कई बीमारियाँ होती हैं। इससे भी सरकार के लिए स्वास्थ्य सेवाओं पर अधिक व्यय की समस्या उत्पन्न होती है। घ, संपन्न उपभोग मानक। इससे प्राकृतिक संसाधनों की मांगें बढ़ जाती है, जबकि प्राकृतिक संसाधनों की पूर्ति स्थिर है। इससे अतिरिक्त मांग उत्पन्न होती है जो प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव डालती है। इन संसाधनों का अत्यधिक उपभोग किया जाता है और और उपभोग धारण क्षमता की सीमा से बाहर चला जाता है। इससे पर्यावरणीय हानि होती है। इससे समस्या यह उत्पन्न होती है कि अमीर वर्ग तो कुत्तों के खाने, सौंदर्य प्रसाधन और विलासिताओं पर व्यय करते हैं और गरीब वर्ग को अपने बच्चों और परिवार की आधारभूत समस्याओं, आवश्यकताओं के लिए भी धन नहीं मिलता। अंग निरक्षरता, ज्ञान के अभाव के कारण लोग ऐसे संसाधनों का प्रयोग करते रहते हैं जैसे उपले, लकड़ी आदि। इससे संसाधनों का दुरुपयोग होता है। यह दुरुपयोग पर्यावरण को हानि पहुंचाता है। सरकार को लोगों के स्वास्थ्य पर अतिरिक्त खर्च करना पड़ता है। च औद्योगिकरण, इससे वायु प्रदूषण, जल प्रदूषण और ध्वनि प्रदूषण होता है। इससे काफ़ी बीमारियाँ जैसे दमा, कैंसर, हैजा, अतिसार, मलेरिया, वरहापन वरहापन आदि हो सकती है। अतः सरकार का स्वास्थ्य सेवाओं पर व्यय बढ़ रहा है, जिससे सरकार पर वित्तीय बोझ बढ़ता जा रहा है। छः शहरीकरण, इससे प्राकृतिक संसाधनों की मांग बढ़ जाती है, जबकि प्राकृतिक संसाधनों की आपूर्ति स्थिर है। इन संसाधनों का अति उपयोग होता है और यह उपयोग धारण क्षमता की सीमा को पार कर देता है, जिससे पर्यावरण का अपक्षय होता है। इससे भी आय की असमानताओं के कारण अमीर वर्ग कुत्तों के खाने, सौंदर्य प्रसाधन पर खर्च करता है और गरीब वर्ग परिवार की आधारभूत आवश्यकताओं के लिए भी धन नहीं जुटा पाता। ज वन क्षेत्र में कमी, इससे पर्यावरण के में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड में वृद्धि से वैश्विक उष्णता हो रही है। अतः सरकार को स्वास्थ्य के साथ साथ ऐसे तकनीकी अनुसंधान पर भी व्यय करना पड़ रहा है जिससे एक पर्यावरण अनुकूल वैकल्पिक तकनीक की खोज की जा सके। झ अवैध वन कटाई, इससे जैविक विविधता प्रभावित हो रही है। मृदा संरक्षण, वायु प्रदूषण में वृद्धि हो रही है, जिससे खाद्य श्रृंखला पर भी प्रभाव पड़ रहा है। ट वैश्विक उष्णता, वैश्विक उष्णता के कारण पूरे विश्व में तापमान बढ़ रहा है। यदि समुद्र के जल का तापमान मात्र दो डिग्री सेल्सियस से भी बढ़ गया तो संपूर्ण पृथ्वी जलमयी जलमयी हो जाएगी। प्रश्न नंबर छः, पर्यावरण पर्यावरण से क्या कार्य होते हैं? उत्तर, पर्यावरण के महत्वपूर्ण कार्य निम्नलिखित हैं। क, यह जीवन के लिए संसाधन प्रदान करता है। नवीनीकरणीय तथा गैर नवीनीकरणीय दोनों पर्यावरण द्वारा ही प्रदान किए जाते हैं। ख, यह अवशेष को समाहित करता है। ग, यह जनहित और जैविक विविधता प्रदान करके जीवन का पोषण करता है। घ, यह सौंदर्य विलयक सेवाएँ भी प्रदान करता है। च, प्रश्न नंबर सात, भारत में भूक्षय के लिए उत्तरदायी छह कारकों की पहचान करें। उत्तर, भारत में भूक्षय के लिए उत्तरदायी छह कारक इस प्रकार हैं। क, वन विनाश के फलस्वरूप वनस्पति की हानि। ख, आदरणीय आदरणीय जलाऊ लकड़ी और चारे का निष्कर्षण। ग, वन भूमि का अतिक्रमण। घ, भू संरक्षण हेतु समुचित उपायों को न अपनाया जाना। अंग, कृषि रसायन का अनुचित प्रयोग जैसे रासायनिक खाद्य और कीटनाशक। च, सिंचाई व्यवस्था का नियोजन तथा अविवेकपूर्ण प्रबंध। प्रश्न नंबर आठ, समझाएँ कि नकारात्मक पर्यावरणीय प्रभावों की अवसर लागत उच्च क्यों होती है। उत्तर, नकारात्मक पर्यावरण प्रभाव का सबसे नकारात्मक अवसर लागत पर्यावरण अपक्षय की गुणवत्ता की स्वास्थ्य लागत है। वायु तथा जल गुणवत्ता भारत में सत्तर प्रतिशत जल स्रोत प्रदूषित है। में गिरावट के कारण वायु संक्रामक तथा जल संक्रामक बीमारियाँ बढ़ती जा रही हैं। फलस्वरूप स्वास्थ्य पर सरकारी व्यय बढ़ता जा रहा है। वैश्विक पर्यावरण मुद्दों जैसे वैश्विक उष्णता और ओजोन क्षय ने स्थिति को और भी गंभीर बना दिया है, जिसके कारण सरकार को और अधिक धन व्यय करना पड़ा। प्रश्न नंबर नौ, भारत में धार, धारणीय विकास की प्राप्ति के लिए उपयुक्त उपायों की रूपरेखा प्रस्तुत करें। उत्तर, धारणीय विकास की प्राप्ति के लिए निम्नलिखित उपाय किए जा सकते हैं। क, ऊर्जा के गैर पारंपरिक स्रोतों का उपयोग। भारत अपनी विद्युतीय आवश्यकताओं के लिए थर्मल और हाइड्रो पावर यंत्रों पर बहुत अधिक निर्भर है। इस दोनों का पर्यावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। वायु शक्ति और सौर ऊर्जा गैस गैर पारंपरिक स्रोत के अच्छे उदाहरण हैं। तकनीक के अभाव में इसका विस्तृत रूप से अभी तक विकास नहीं हो पाया है। ख, अधिक अधिक स्वच्छ ईंधनों का उपयोग। शहरी क्षेत्रों में ईंधन के रूप में उच्च दाब प्राकृतिक गैस सीएनजी के प्रयोग को प्रोत्साहित किया जा रहा है। दिल्ली में जन परिवहन में उच्च दाब प्राकृतिक गैस के उपयोग से प्रदूषण कम हुआ है और वायु स्वच्छ हुआ है। ग्रामीण क्षेत्र में बायोगैस और गोबर गैस को प्रोत्साहित किया गया है, जिससे वायु प्रदूषण कम हुआ है। ग, लघु जलीय प्लांटों की स्थापना। पहाड़ी इलाकों में लगभग सभी जगह झरने झी मिलते हैं। इन झरनों पर लघु जलीय प्लांटों की स्थापना हो सकती है। यह पर्यावरण के अनुकूल होते हैं। घ, पारंपरिक ज्ञान व व्यवहार। पारंपरिक रूप से भारत की कृषि व्यवस्था, स्वास्थ्य सुविधा व्यवस्था, आवास, परिवहन सभी क्रियाकलाप पर्यावरण के लिए हितकर रहे हैं, परंतु आजकल हम अपनी पारंपरिक प्राणी प्रणालियों से दूर हो गए हैं, जिससे हमारे पर्यावरण और हमारी ग्रामीण विरासत को मात्रा में हानि पहुँची है। अंग, जैविक कंपोस्ट खाद। कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए रासायनिक उर्वरकों के प्रयोग में ने न केवल भूक्षय किया है, बल्कि जल व्यवस्था विशेषकर भूतल जल प्रणाली भी प्रदूषित हुई है। च, आधार आधारणीय उपभोग तथा उत्पादन प्रवृत्तियों में परिवर्तन। धारणीय विकास प्राप्त करने के लिए हमें उपभोग प्रवृत्ति संसाधनों के अति उपयोग और दुरुपयोग की अवहेलना तथा उत्पादन प्रवृत्ति पर्यावरण अनुकूल तकनीकों का प्रयोग में परिवर्तन करने की आवश्यकता है। प्रश्न नंबर दस, भारत में प्राकृतिक संसाधनों की प्रचुरता है, इस कथन के समर्थन में तर्क दें। उत्तर, क्षेत्र के मामलों में भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है, जिसका कुल क्षेत्रफल बत्तीस सत्तासी दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर बत्तीस दशमलव सत्तासी करोड़ वर्ग हेक्टेयर है। यह विश्व के कुल क्षेत्र का दो दशमलव बयालीस प्रतिशत हिस्सा है। निक्षेप संदर्भ में यह भारत वास्तव में एक बड़ा देश है, हालाँकि भूमि आदमी अनुपात विशाल जनसंख्या के कारण अनुकूल नहीं है। दक्षिण के पठार की काली मिट्टी विशिष्ट रूप से कपास की खेती के लिए उपयुक्त है। अरब सागर से बंगाल की खाड़ी तक गंगा मैदान है, जो कि विश्व के अत्यधिक उर्वरक क्षेत्रों में से एक है और विश्व में सबसे गहने खेती और जनसंख्या वाला देश है। भारत चार ईंधन खनिजों, ग्यारह धात्विक, बारह गैर धात्विक, बाईस लघु खनिजों और कुल नवासी खनिजों का उत्पादन करता है। भारत में उच्च गुणवत्ता लौह अयस्क बहुतायत मात्रा में है। देश में कुल लौह अयस्क भंडार है चौदह छः सौ तीस मिलियन टन टन हेमेटाइट और दस छः सौ उन्नीस मिलियन टन मैग्नेटाइट है। हेमेटाइट लौह अयस्क मुख्यतः छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, गोवा और कर्नाटक में पाया जाता है। कोयला सबसे अधिक मात्रा में उपलब्ध खनिज संसाधन है। कोयला उत्पादन के क्षेत्र में भारत का चीन और अमेरिका के बाद विश्व में तीसरा स्थान है। प्रश्न नंबर ग्यारह, क्या पर्यावरण संकट एक नवीन परिघटना है? यदि हाँ तो क्यों? उत्तर, हाँ, पर्यावरण संकट एक नवीन घटना है। यह मूर्ति मांग के उत्क्रमण से उत्पन्न हुई है। हाल में वर्षों में जनसंख्या में बहुत वृद्धि हुई है, इससे संसाधन की मांग बढ़ गई है, जबकि संसाधनों की आपूर्ति स्थिर है। इससे अतिरिक्त मांग उत्पन्न हुई है। यह प्राकृतिक संसाधनों पर दबाव डाल रही है। इन संसाधनों का उपयोग बढ़ रहा है और यह धारण क्षमता की सीमा से बाहर होता जा रहा है। इससे पर्यावरण संकट को जन्म दिया है। प्रश्न नंबर बारह, इसके दो उदाहरण दें। क, पर्यावरणीय संसाधनों का अति प्रयोग। ख, पर्यावरणीय संसाधनों का दुरुपयोग। उत्तर क, पर्यावरणीय संसाधनों का अति प्रयोग। जब लोग कुत्ते के भोजन, सौंदर्य प्रसाधन, अत्यधिक बिजली उपकरण, परिवहन के सदस्यों की संख्या से अधिक संख्या में कारें खरीद रहे हैं तो यह पर्यावरणीय संसाधनों के अति प्रयोग के सूचक हैं। ख, पर्यावरणीय संसाधनों का दुरुपयोग। गोबर और लकड़ी ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। प्राकृतिक खाद के स्थान पर रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग किया जा, जाना, जैविक कीटनाशकों के स्थान पर रासायनिक कीटनाशकों का प्रयोग यह पर्यावरणीय संसाधनों के दुरुपयोग के उदाहरण हैं। प्रश्न नंबर तेरह, पर्यावरण की चार मुख्य क्रियाओं का वर्णन कीजिए, महत्वपूर्ण मुद्दों की व्याख्या कीजिए। पर्यावरणीय हानि की भरपाई की अवसर लगा लागतें भी होती है, व्याख्या कीजिए। उत्तर, भारत में पर्यावरणीय संबंधित महत्वपूर्ण मुद्दे निम्नलिखित हैं। क, जल संक्रमण। भारत में औद्योगिक अवशिष्ट के कारण पेयजल संक्रामक होता जा रहा है, इससे जल संक्रामक बीमारियाँ फैल रही हैं। ख, वायु प्रदूषण। शहरीकरण के कारण भारतीय सड़कों पर वाहनों की संख्या लगातार बढ़ रही है। मोटर वाहनों की संख्या उन्नीस सौ इक्यानवे के तीन लाख से बढ़कर 2003 में सड़सठ करोड़ हो, हो गई। भारत विश्व में दसवां सर्वाधिक औद्योगिक देश है, परंतु यहाँ पर्यावरण पर अनचाहे एवं प्रत्याशित प्रभावों की अवसर लागत पर हुआ है। ग, वनों की कटाई। भारत का वन आवरण बढ़ती जनसंख्या के कारण लगातार कम हो रहा है। इससे वायु प्रदूषण तथा उससे जुड़ी समस्याएँ भी बढ़ रही हैं। भारत में प्रति व्यक्ति वन भूमि जीरो दशमलव जीरो आठ हेक्टेयर है, जबकि आवश्यकता जीरो दशमलव जीरो सैंतालीस हेक्टेयर की है। घ, भूक्षय। भूक्षय वन विनाश के फलस्वरूप वनस्पति की हानि, वन भूमि का अतिक्रमण, वनों में आग और अत्यधिक चराई, भू संरक्षण हेतु समुचित उपायों को न अपनाया जाना, अनुचित फसल चक्र, कृषि रसायन का अनुचित प्रयोग, सिंचाई व्यवस्था का नियोजन तथा अविवेकपूर्ण प्रबंधन, संसाधनों की निर्बाध उपलब्धता तथा कृषि पर निर्भर लागतों की दरिद्रता के कारण हो रहा है। निश्चित रूप से पर्यावरण हानि की भरपाई की अवसर लागत बिगड़ता स्वास्थ्य स्वास्थ्य सुविधाओं पर अतिरिक्त व्यय खराब पर्यावरण में जीवन की खराब गुणवत्ता के रूप में है, जिसे ठीक करने के लिए सरकार को अत्यधिक व्यय करना पड़ता है। प्रश्न नंबर चौदह, पर्यावरणीय संसाधनों की पूर्ति मांग के उत्क्रमण की व्याख्या कीजिए। उत्तर, अर्थ पर्यावरण अपने कार्य बिना किसी रुकावट या बाधा के तब तक कर सकता है जब तक संसाधनों की मांग उनकी पूर्ति से कम ना हो। तब जब मांग पूर्ति से अधिक हो जाती है तो पर्यावरण अपने कार्य सुरीति करने में असक्षम हो जाता है। इससे पर्यावरण संकट जन्म लेता है। इसे पूर्ति मांग के उत्क्रमण की संज्ञा दी जाती है। दूसरे शब्दों में, जब संसाधनों की उत्पादन तथा उपभोग मांग संसाधनों में पुनर्जन्म दर पुनर्जनन दर से अधिक हो जाती है तो इससे पर्यावरण की अवशोषी क्षमता पर दुष्प्रभाव पड़ता है। इसे पूर्ति संसाधनों की पूर्ति मांग का उत्क्रमण कहा जाता है। इससे निम्नलिखित कारण है। क विकासशील देशों की बढ़ती जनसंख्या। ख विकसित देशों के संपन्न उपभोग तथा उत्पादन स्तर। ग नवीनीकरणीय और गैर नवीनीकरणीय ऊर्जा स्रोतों की गहन और व्यापक निकासी। प्रश्न नंबर पंद्रह, वर्तमान पर्यावरण संकट का वर्णन करें। उत्तर, भारत ने भारत के पर्यावरण को दो तरह से खतरा है। एक तो निर्धनता के कारण पर्यावरण का अपक्षय और दूसरा खतरा सा, साधन संपन्नता और तेजी से बढ़ते हुए औद्योगिक क्षेत्र के प्रदूषण से है। भारत की अत्यधिक गंभीर पर्यावरण समस्याओं में वायु प्रदूषण, दूषित जल, मृदा संरक्षण, वन कटाव और वन्य जीवन की विलुप्ति है। क क जल प्रदूषण। भारत में ताजे जल के सर्वाधिक स्रोत अत्यधिक प्रदूषित होते जा रहे हैं, जिनकी सफाई में सरकार को भारी व्यय करना पड़ रहा है। 120 करोड़ की जनसंख्या के लिए स्वच्छ जल का प्रबंध सरकार के लिए एक बड़ी समस्या है। जल जीवों की विविधता भी विलुप्त होती दिखाई दे रही है। ख भूमि अपक्षय। भारत में भूमि का अपक्षय विभिन्न मात्रा और रूपों में हुआ है, जो कि मुख्य रूप से असिप प्रयोग और अनुप्रयोग प्रबंधन कार्य प्रणाली का परिणाम है। ग ठोस अपशिष्ट प्रबंधन। विश्व की सत्रह प्रतिशत जनसंख्या और विश्व पशुधन की बीस प्रतिशत जनसंख्या भारत की मात्रा दो दशमलव पाँच प्रतिशत क्षेत्र में रहती है। जनसंख्या और पशुधन का अत्यधिक घनत्व और वानिकी, कृषि, चराई, मानव बस्तियाँ और उद्योग के प्रतिस्पर्धी उपयोगों से देश के निश्चय भूमि संसाधनों पर भारी दबाव पड़ता है। घ जैविक विविधता की हानि। प्रदूषण के कारण बहुत से पशु पक्षियों और पौधों को प्रजातियाँ विलुप्त होती जा रही हैं। इसका हमारे पर्यावरण पर बुरा प्रभाव पड़े पड़ रहा है। अंग शहरी क्षेत्रों में वाहन प्रदूषण से उत्पन्न वायु प्रदूषण। भारत में शहरी क्षेत्र में वायु प्रदूषण बहुत है, जिसमें वाहनों का सर्वाधिक योगदान है। कुछ अन्य क्षेत्रों में उद्योगों के भारी जमाव और तापीय शक्ति यंत्रों के कारण वायु प्रदूषण होता है। वाहन उत्सर्जन चिंता का प्रमुख कारण है, क्योंकि यह धरातल पर वायु प्रदूषण का स्रोत है और आम जनता पर अधिक प्रभाव डालता है। च मृदा संरक्षण। भारत ने एक वन में भूमि का संरक्षण तिरपन बिलियन टन प्रतिशत की दर से हो रहा है। भा, भारत सरकार के अनुसार प्रत्येक वर्ष मृदा संरक्षण से पाँच दशमलव आठ मिलियन से आठ दशमलव चार मिलियन टन पोषक तत्वों की क्षति होती है।
प्रश्न नंबर सोलह, भारत में विकास के दो गंभीर नकारात्मक पर्यावरण प्रभावों को उजागर करें। भारत की पर्यावरण समस्याओं में एक विरोधाभास है, एक तो यह निर्धनता जनित है और दूसरे जीवन स्तर में संपन्नता का कारण भी है। क्या यह सत्य है? उत्तर, भारत विश्व का दसवां सर्वाधिक औद्योगिक देश है, परंतु यह पर्यावरण की कीमत कीमत पर हुआ है। भारत में विकास भारत में विकास के दो गंभीर पर्यावरण प्रभाव वायु प्रदूषण तथा जल संकरण संक्रमण है। यह कहना सही है कि भारत के पर्यावरण समस्याओं में एक विरोधाभास भास है और ए और यह एक और यह निर्धनता जनित है, क्योंकि निर्धन क्षेत्र भोजन पकाने के लिए एलपीजी खरीदने में सक्षम नहीं है, अतः वह गाय के गोबर के उपले और जलाऊ लकड़ी को ईंधन के रूप में प्रयोग करते हैं। यह संसाधनों का दुरुपयोग है, जबकि दूसरी ओर अमीर वर्ग निकटतम स्थान पर जाने के लिए कारों का प्रयोग करते हैं, हर कमरों में वातानुकूलित का प्रयोग करते हैं, हीटर, माइक्रोवेव और अनेक बिजली उपकरणों का प्रयोग करते हैं, जिससे संसाधनों के अति उपयोग हो रहा है तथा परिणाम स्वरूप पर्यावरण दूषित हो रहा है। प्रश्न नंबर सत्रह, धारणीय विकास क्या है? उत्तर, धारणीय विकास की कई परिभाषाएँ दी गई हैं, परंतु सर्वाधिक उद्धृत परिभाषा आवर कॉमन फ्यूचर, जिसे वुडलैंड रिपोर्ट के नाम से भी जाना जाता है जाना जाता है, ने दी है। ऐसी विकास जो वर्तमान पीढ़ी की आवश्यकताओं को भावी पीढ़ियों पीढ़ियों की आवश्यकताओं की पूर्ति क्षमता का समझौता किए बिना पूरा करे। इसके अंतर्गत दो महत्वपूर्ण अवधारणाएँ हैं, आवश्यकता और भावी पीढ़ियाँ। इस परिभाषा में आवश्यकता की अवधारणा का संबंध संसाधनों के वितरण से है। मुख्य रूप से संसाधन विश्व के गंभीर वर्ग को भी समा, समान रूप से मिलने चाहिए। भावी पीढ़ियों से तात्पर्य है वर्तमान पीढ़ी को आगामी पीढ़ी द्वारा एवं बेहतर पर्यावरण उत्तराधिकार के रूप में सौंपा जाना चाहिए। प्रश्न नंबर अठारह, अपने आसपास के क्षेत्र को ध्यान में रखते हुए धारणीय विकास की चार रणनीतियाँ सुझाइए। उत्तर, अपने आसपास के चार क्षेत्र को ध्यान से समझते हुए धारणीय विकास की निम्नलिखित रणनीतियाँ हैं। ग्रामीण क्षेत्र के निवासी होने पर ग्रामीण क्षेत्रों में जलाऊ लकड़ी, उपलों एवं या अन्य जैव पदार्थ के स्थान पर रसोई गैस और गोबर गैस का उपयोग, जहाँ पर खुला स्थान है उन गाँवों में वायु मिलों की स्थापना की जा सकती है। हमें कृषि, स्वास्थ्य, आवास और परिवहन में ऐसा पारंपरिक ज्ञान है, ज्ञान और व्यवहार का प्रयोग करना चाहिए जो पर्यावरण के अनुकूल हो। रासायनिक कीटनाशकों के स्थान पर जैविक कीटनाशकों का प्रयोग किया जाना चाहिए। रासायनिक उर्वरकों के स्थान पर हमें जैविक कंपोस्ट खाद का प्रयोग करना चाहिए। शहरी क्षेत्र के निवासी होने पर फोटो वोल्टिक सेल द्वारा और ऊर्जा का प्रयोग किया जाना चाहिए। वाहनों में पेट्रोल या डीजल की जगह उच्च दाब प्राकृतिक गैस सीएनजी का प्रयोग किया जाना चाहिए। हमें अपनी आवश्यकताओं को कम करना चाहिए। प्रश्न नंबर उन्नीस, धारणीय विकास की परिभाषा में वर्तमान और भावी पीढ़ियों के बीच समता के विचार की व्याख्या करें। उत्तर, यह बहुत सुंदर कहा गया है कि यह पर्यावरण हमें पूर्वजों से विरासत में नहीं मिल, मिला, बल्कि इसे हमने भावी पीढ़ियों से उधार लिया है। जो चीज़ उधार ली जाती है उसे समान या बेहतर स्थिति में वापस करना होता है। यहाँ पर वर्तमान और भावी पीढ़ियों के बीच समता समता का विचार महत्वपूर्ण हो जाता है। हमें पिछली पीढ़ियों, पीढ़ी को उपलब्ध संसाधनों और भावी पीढ़ी को उपलब्ध संसाधनों के बीच समानता बनाने की आवश्यकता है। हम अपनी भावी पीढ़ी के भविष्य को दांव पर लगाकर अपने वर्तमान का आनंद नहीं ले सकते। अतः विकास धारणीय तभी हो सकता है जब हम विकास की ऐसी विविध विधियाँ अपनाएँ जिससे वर्तमान समय में वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन भविष्य आवश्यकताओं की परवाह किए बिना नहीं करती। हमें भावी पीढ़ियाँ को उतने ही संसाधन विरासत के रूप में सौंपने की ज़रूरत है जितने हमने अपने पूर्वजों से प्राप्त किए हैं। संसाधनों का रूप अवश्य अलग हो सकता है, जैसे हमने पेट्रोलियम पाया और हम उच्च दाब प्राकृतिक गैस दे रहे हैं, अतः शब्द समान नहीं है, क्षमता समता है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you for watching.